चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज आपकी राशियों के बारे में और कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 19 नवंबर 2024 मंगलवार, मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि रात दो बजकर छप्पन मिनट तक रहेगी। इसके बाद पंचमी तिथि की शुरुआत हो जाएगी। रोहिणी नक्षत्र पूरी रात रहेगा और अगले दिन तक जारी रहेगा। इंद्र योग रात आठ बजकर इक्यावन मिनट तक प्रभावी रहेगा। इसके बाद वैधृति योग का आरंभ होगा। विष्टिकरण रात दो बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा। इसके बाद बवकरण शुरू होगा। आज का राहुकाल यानी दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर दो बजकर पचपन मिनट से चार बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त यानी दिन का सबसे शुभ समय दोपहर ग्यारह बजकर पचास मिनट से बारह बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा वृषभ राशि में संचार करेंगे, जबकि सूर्य वृश्चिक राशि में स्थित रहेंगे। 19 नवंबर 2024 मंगलवार का दिन आपके लिए बहुत व्यस्त रहेगा। या तो आपके पास मेहमान आ सकते हैं या आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं। इस दौरान आप अपने घर का नवीनीकरण, नया घर खरीदने या दूसरी जगह स्थानांतरित होने के बारे में भी सोच सकते हैं। हालांकि आप पूरा दिन व्यस्त रहेंगे, फिर भी आप हर एक पल का आनंद लेंगे। हाल ही में किए गए मूल्यांकन ने आपको खुद के विश्लेषण और आत्मनिरीक्षण के मूड में डाल दिया है। उन उत्तरों की खोज के लिए समय निकालें जिन्हें आप जानना चाहते हैं। अपनी समझदारी से आपको भविष्य में धोखाधड़ी या ठगी से बचने में मदद मिलेगी। घरेलू जीवन में कुछ समस्याएं आ सकती हैं, किंतु चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आज आप आराम, सुरक्षा और स्नेह की इच्छा रखेंगे। अपने साथी को समझें और अपने अनुभव उनके साथ साझा करें। याद रखें कि लोग आपसे केवल सच्ची सलाह चाहते हैं और अपने अनुभव बांटकर आप अपना ज्ञान भी बढ़ा रहे हैं। आज इस राशि के जातकों की प्रभाव और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। आपको कार्य क्षेत्र में लाभ और सम्मान प्राप्त होगा। अगर आप किसी संपत्ति में निवेश करने की सोच रहे हैं तो यह अच्छा समय हो सकता है। आज के दिन आपके पक्ष में रहेगा। सामाजिक कार्यों और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और आपको पिता या पारिवारिक संपत्ति का लाभ मिल सकता है। नौकरी में आज अधिकारी वर्ग से आपको पूरा सहयोग मिलेगा और कार्यस्थल पर आपकी मधुरता बनी रहेगी। आप मंदिर या किसी धार्मिक स्थल की यात्रा भी कर सकते हैं। घर की व्यवस्था, वाहन या अन्य घरेलू कार्यों पर आपको धन खर्च करना पड़ सकता है।
हालांकि आज का दिन आपके लिए असमंजस से भरा हो सकता है, लेकिन परिस्थिति को सही तरीके से संभालने से आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं। आज आपको कुछ विशेष व्यक्तियों से मिलने का अवसर मिलेगा और वरिष्ठ सदस्य आपको अच्छा मार्गदर्शन देंगे जो आपके काम आएगा। हालांकि जल्दबाजी के कारण कुछ समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, इसलिए काम के मामले में आपको योजनाबद्ध तरीके से चलने की आवश्यकता है। आपकी संतान आपकी उम्मीदों पर खरे उतरेंगे और आपको अपने भाई बहनों का पूरा समर्थन मिलेगा। जो लोग रोजगार की तलाश कर रहे हैं उन्हें आज कोई अच्छा अवसर मिल सकता है। योजना बनाकर काम करना और सकारात्मक सोच रखना आपके फैसले लेने में मदद करेगा। यदि आपने कहीं पैसा उधार दिया हुआ है तो उसकी वापसी की उच्च संभावना है। महिलाओं के लिए आज का दिन विशेष रूप से शुभ रहेगा। भले ही तय समय पर काम पूरा ना हो, लेकिन काम को पूरा करने पर ध्यान दें। कार्य की गति को तेज करना पड़ सकता है और यदि आप एकाग्रता से काम करेंगे तो वह आसानी से पूरा हो जाएगा। युवाओं को बड़ी सफलता मिल सकती है और अपने टारगेट को हासिल करना आपके लिए संभव है। इसीलिए मेहनत करते रहें, क्योंकि काम की वजह से विदेश जाने का मौका भी मिल सकता है। पार्टनर से मिली सूचनाओं का पालन करना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। गैस से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं, इसलिए सावधानी बरतें। भूमि या वाहन खरीदने की योजना बनाते समय अपनी वित्तीय स्थिति को ध्यान में रखें। कभी-कभी आपकी विचलित मनोस्थिति आपको निर्णय लेने में परेशान कर सकती है, इसलिए शांति बनाए रखें। बच्चों पर अत्यधिक अनुशासन रखने के बजाय उनके साथ दोस्ताना व्यवहार करना अधिक उचित रहेगा। लव लाइफ के संदर्भ में घर में रिश्तों में मधुरता बनाए रखने के लिए आपको उचित समय देना जरूरी है। यदि किसी मित्र या रिश्तेदार से लंबे समय से मुलाकात नहीं हुई है तो आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। आज आपको योजना बनानी चाहिए। आप हाल ही में किसी के साथ रोमांटिक रिश्ते में बंधे हैं। हालांकि यह व्यक्ति पहले से आपके जान पहचान वाला है, लेकिन उसकी कई कमियों को देखकर आपको अब थोड़ी निराशा हो रही है। जो चीज आपके सामने आई है वह आपकी उम्मीदों पर खरा उतरने में असफल रही है। आपको उसे थोड़ा समय देना होगा। धीरे धीरे वह आपको समझना शुरू करेगा। रिश्ते में मिले धोखे के कारण आप अकेलापन महसूस कर रहे हैं और तन्हाई में समय बिताना चाहते हैं, लेकिन चिंता न करें, जल्द ही आपके जीवन में नए रिश्ते की शुरुआत हो सकती है। आपकी निजी जिंदगी में थोड़ी परेशानी हो सकती है और आप घर में शांति और सुरक्षा चाहते हैं। इसके लिए आप हर संभव प्रयास कर रहे हैं और इस दिशा में आपका साथी आपकी मदद कर सकता है।
अपने फैसलों को एकतरफी रूप से न थोपें, बल्कि दोनों मिलकर निर्णय लें। इससे न केवल आपकी समस्याएं हल होंगी, बल्कि प्यार भी बढ़ेगा। अब बात करते हैं करियर की। आज अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें और शारीरिक रूप से सक्रिय रहें। डॉक्टर से मिलने या मेडिकल जांच की संभावना हो सकती है। आप अब दान या गैर लाभकारी कार्यों में दिलचस्पी ले सकते हैं। याद रखें, जीवन मुश्किलों से भरा हुआ है, लेकिन आपके प्रयासों से आप उन पर विजय पा सकते हैं। आज आपका पूरा ध्यान नए विचारों और रणनीतियों को लागू करने पर रहेगा। प्रतिष्ठा प्रबंधन को उचित महत्व देना जरूरी है, क्योंकि इससे आपके संगठन की प्रतिष्ठा बढ़ाने में मदद मिल सकती है। इसके साथ ही आपको अधिक ग्राहक और परियोजनाएं भी मिल सकती हैं। सफलता प्राप्त करने के लिए अपनी शक्ति का सही दिशा में उपयोग करें। आप अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए चाल चलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इन चीजों में लिप्त ना हो, क्योंकि इससे आप मुसीबत में पड़ सकते हैं। लोग इसे अपराध के रूप में देख सकते हैं और इससे आपका विश्वास हमेशा के लिए टूट सकता है। जो आपने इतने सालों में अपने लिए हासिल किया है, उसकी कद्र करें। इसीलिए ऐसे कृतज्ञताओं से दूर रहें और हर कार्य में ईमानदारी का प्रदर्शन करें, जैसे आपने हमेशा किया है। कारोबार और आर्थिक मामलों में अभी और अधिक सोच विचार करने की आवश्यकता है। हालांकि कुछ लाभ की स्थितियां भी बन सकती हैं। यदि कोई विभागीय जांच चल रही है तो उसका परिणाम आपके पक्ष में आ सकता है। ऑफिस में सहयोगियों के साथ जल्दबाजी में निर्णय न लें और धैर्य रखें। सेहत की अनियमित दिनचर्या और खानपान की वजह से सिर दर्द और माइग्रेन की समस्या हो सकती है, इसलिए इस बात का विशेष ध्यान रखें। अब समय आ गया है कि आप अपनी शारीरिक समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए मानसिक रूप से मजबूत बनें। यह समझना जरूरी है कि मानसिक स्वास्थ्य का शारीरिक स्वास्थ्य पर बड़ा प्रभाव पड़ता है और आप में किसी भी शारीरिक समस्या से उबरने की मानसिक शक्ति मौजूद है। अपनी मानसिक शक्ति पर विश्वास रखें, क्योंकि इससे आपको चकित करने वाले परिणाम मिल सकते हैं। आज का दिन आपके लिए कई महत्वपूर्ण फैसलों के लिए शुभ हो सकता है। यदि आप बीमा लेने का सोच रहे हैं तो आज का समय आपके लिए शुभ है, खासकर अगर आपकी राशि में आर्थिक लाभ के संकेत मिल रहे हैं। आरण लेने का विचार कर रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए उपयुक्त रहेगा। इसके अलावा यदि आप क्रेडिट कार्ड के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो ग्रहों का समर्थन मिलेगा। रियल एस्टेट में निवेश करने का भी यह समय सही है और आपकी राशि इसे लाभकारी बनाएगी। यदि आप ऑनलाइन पैसे कमाने के तरीकों पर विचार कर रहे हैं तो आज आपको सफलता मिल सकती है। निवेश करने का यह समय अनुकूल है, खासकर क्रिप्टोकरेंसी और शेयर बाजार में।
डिजिटल मार्केटिंग के क्षेत्र में आज सफलता मिल सकती है, तो इस दिशा में कदम बढ़ाएं। यदि आप वेब विकास में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा। व्यवसाय विचार और नई योजनाओं को लागू करने के लिए भी यह समय शुभ है। आपकी वित्तीय योजना अगर अभी तक तैयार नहीं हुई है तो आज इसे साकार करने का बेहतरीन अवसर है। ऑनलाइन शिक्षा के लिए भी यह दिन अच्छा रहेगा, खासकर आपकी राशि के हिसाब से। यदि आप स्वास्थ्य बीमा पर विचार कर रहे हैं तो यह दिन इसके लिए भी उपयुक्त रहेगा। प्रौद्योगिकी समीक्षा में आज आपकी सोच बहुत आगे जा सकती है, इसलिए इस पर ध्यान दें। सॉफ्टवेयर ट्यूटोरियल के क्षेत्र में भी सफलता के संकेत हैं, तो अपनी योजनाओं को आज साकार करें। यदि आप एसईओ के बारे में सोच रहे हैं तो ग्रहों का साथ मिलेगा। आत्मसुधार के उपायों को आज अपनाएं, क्योंकि आपको सकारात्मक परिणाम मिल सकते हैं। ऑटोमोटिव समीक्षा और लग्जरी सामान में निवेश करने का समय भी आपके लिए शुभ है। इस दिन का सही उपयोग करें और अपने राशिफल के अनुसार फैसले लें। आज का उपाय, हनुमान जी के मंदिर में लाल फूल अर्पित करें। इससे विघ्न दूर होते हैं और शक्ति प्राप्त होती है। यह उपाय सफलता और सुरक्षा के लिए अच्छा माना जाता है। हनुमान चालीसा का पाठ भी बहुत प्रभावशाली होता है। यह उपाय नकारात्मकता को दूर करने, भाग्य में सुधार और शत्रुओं से रक्षा करने के लिए किया जाता है। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।